अलो स्टुटेंट्स हम लोग एक्साइज 1.2 पर है और कोस्ट नमर है 21 कर दा लेंथ ब्रेथ और हाइट ओफ ए रूम आर याद देखो लेंथ ब्रेथ हाइट दिया है टिरमाइंड दा लॉंगेस्ट रॉड विज कैन भी मेजर दा थ्री डेमेंशन्स अफ दा रूम एग्ज यह रूम हो गया इसका लेंथ कितना दिया है एट मीटर 25 सेंटी मीटर ब्रेथ कितना दिया है शिक्स मीटर 75 सेंटी मीटर ठीक है और हाइट कितना दिया है फोर मीटर 50 सेंटी मीटर तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे लेंथ आफ रूम का है एट मीटर 25 सेंटी मीटर यान यानि कि 825 cm में हो जाएगा आपका वरेथ भी दिया है चलिए ब्रेथ कितना दिया है ब्रेथ आफ रूम ब्रेथ आफ रूम क्या दिया है तो आपका 6 मीटर 75 सेंटी मेटर है जो मुझळ है मिट्स है पर फिविटी संथी किया हो जागा आप और फिपटिश कि मुसनघ के अगर मैं इन तीनों का क्या होता है यह तीनों को एकजेक्टी डिवाइड पर सकता है यह तीनों एकटिली डिवीग्वार जो को फाल जी बिल्कुल होंगे तो अगर मैं HCF निकाल दूँ तो वह जो आएगा वह क्या होगा वही आपका length of longest road होगा क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि HCF से यह तीनों divisible होंगे इसका मतलब कि हम लोग उस से हम लोग सब को major कर सकते हैं HCF से हम लोग क्या कर सकते हैं इसके length को भी exactly major कर सकते हैं longest rod जो होगा वह equal होगा HCF इसके 825 cm 675 cm and 450 cm चलिए हम लोग solve करते हैं तो हम लोग पहले इसमें से कोई दो ले लेते हैं 825 greater है ना आपके 675 से बिल्कुल है चलिए तो अब हम लोग यहाँ पे क्या कर लगते हैं यहाँ पर एक को ए ले लेते हैं और एक को भी बड़े वाले को यह और छोटे वाले को भी ले लेंगे तर यह अब इसके बाद हम लिखेंगे युक्लीड्स युक्लीड्स डिवीजन डिवीजन लेवा क्या होता है एक वर टो बीक्यू प्लस आर और जोगा जीरो से एक्वल या जीरो के जीरो के जीरो से ग्रेटर होगा बट लेस देन होगा भी अब चलिए यहां लिखते हैं 675 यहां पर जीरो यहां पर आपका 5 यहां मत तो इन्टू में आप वन और प्लस में 150 लिखेंगे अभी डिमेंडर जीरो नहीं आए तो नेक्स स्टेप लेते हैं स्टेप सेकंड फिर सब्लोग यहां पर डिवीजन 675 और आपका जो रिमेंडर है उसको लेंगे तो 150 से सब्ला स्टेप लेते हैं स्टेप फटर इधर आपका 150 इधर आपका 75 टू टाइमस वे आपका जीरो रिमेंडर आज आएगा तो आपका एट्सीएफ जो हो जाएगा किसका किसका हमने निकाला एट्सीएफ निकाला है 675 और 825 का जो कि क्या है आपका यहां से 75 अब लिखें नाउ हम लोग जो एसको लेंगे और जो तीसरा आपका इसमें आपका 450 बजगिया उसको लेकर तो 450 ग्रेटर है आपके 75 से है ना तो चलिए आगे अब इसमें देखते हैं हम लोग क्या करेंगे स्टेप फर्स्ट इधर आपका 450 और इधर 75 यह सिक्स बार में कर जाएगा आपका 825 675 और आपका तीसरा क्या है 450 तीनों की है इसकिया गया तो हमें क्या निकालना था निकालना था लेंथ ऑफ लेंथ ओफ लगेश्ट रोड है लोगेश्ट रोड है क्या हो जाएगा आपका 75 सेन्टिमीटर समझ गये 110 इच्वप सन देखी यह तक Conte 22 number express the hcf of 468 and 222 as 46 468 x and 222 y where x and y are integers in two different ways अच्छा मैं इसे दो different ways में इसको क्या करना है express करना है hcf of इतना है इतना इन दोनों के hcf को इस form में यानि कि दो different form में इसी तरह से form होगा लेकिन वो दोनों different form होगा और यहाँ पे x और y क्या है आपके integers हैं ठीक है तो हम लोग पहले इन दोनों के hcf निकालते हैं हम लोग देख रहा है कि 468 जो है greater है 222 से तो हम लोग यहाँ पहली सकते हैं कि a जो होगा आपका 468 हो जाएगा और बी जो होगा आपका 222 हो जाएगा अब यह लिखेंगे यूक्लीड यूक्लीड डिवीजन डिवीजन लेमा क्या हो जाएगा एक्वाल टू बी क्यू प्लस आर और जोगा जीरो से ग्रेटर जीरो के इक्वाल होगा बट लेस देन होगा भी अब स्टेप फस्ट स्टेप फस्ट में इधर एक 468 और इधर 222 तो इससे डिवाइट करते हैं तो क्या हो जाएगा यहां टू टाइम्स में आपका जाएगा यहां पर नाइन टाउश में 216 हो जाएगा ह्सट्रेक करो तो स्ब्द्रेक करो गयो तो आपका आजाएगा यहां पर इन्टू में आपका 9 और 127 और ज bombers अब प्लस में 6 अभी भी आपका रिमेंडर जो है जीरो नहीं आए तब फिर वन सब्सक्राइब हमें अगला स्टेप लेना होगा स्टेप थर्ड इधर आपका 24 इधर 6 फोर जा आपका 24 रिमेंडर आपका जीरो आगया पर यहां जो हमें इस फॉर्म में इसे चेंड करना है तो चलिए हमें करना क्या होगा इसी के हम लोग रिवर्स प्रोसेस करते चले जाएंगे तो आप देखिए ना हो हुआ है ठीक है आप देखिए हम लोग क्या करेंगे सिक्स इक्वाल टू में 222 माइनस यहां पर मैं 24 के इस प्लेस पर इसको इधर लाके मैनस क्या कर सकते हैं वह जागा 468 माइनस का 222 इंटू और बाहर आपका क्या है नाइन है ठीक है हमने 24 का वैलू रख दिया एस टेप इस प्लेसेसे है चलिए यहां सॉल करते है इस इसको पह्ले लिते हैं 468 में इन इन दोनों को देखि लो इन दोनों को में तो 222 into में क्या हो जाएगा आपका 19 हो जाएगा तो एक form हो गया एक form आपका हो गया दो तरीके से रिप्रेजेंट करना नहीं तो एक form तो हो गया अब मैं क्या करता हूं दूसरे form में लाने के लिए मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूं तो आपका 468 में माइनस का 9 और प्लस 222 हो एक बार कोड़ कर लूँगा 468 में 222 और एक बार कर लूँगा 968 एक से माइन झतव में 222 एक बड़ एक आपनोर धी कर दियंट किये और एक इसमें common करोगे, क्या common होगा, तो आपका 468, तो यहाँ आपका minus का 9, और plus का यहाँ 222, फिर plus, यहाँ पे दिखो, इन दोनों में से, हम लोग यहाँ common करेंगे, 222 को, तो यहाँ पे 19, और यहाँ minus का 468, यही न हो जाएगा, तो लिस्तिक इकोल टो बे, यहाँ पे 468, और into मे यहाँ पर solve करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 213, यह सब्टेक्ट कर लेंगे, और plus, यहाँ 222, और into में, आपका हो जाएगा, सब्टेक्ट करेंगे, तो minus का 449, यही न होगा, तो हमने यह दूसरा वे भी दिखा दिया, तो यही दो कोशन आपके बचे हुए थे, मैंने बता दिया, आपको हमारे तीन चैनलों को सस्क्राइब करना होगा, पहला है, पाथ, फैंडर, क्लासे, छपरा, पाथ, फैंडर, क्लासे, छपरा, दूसरा है आपका भारती भवन, रवी कांत सर, और तीसरा चैनल है, रवी कांत सर के नाम से, तीनों को सस्क्राइब कर लेंगे, और इससे डिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे डिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाके सर्च करेंगे